नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Crazy Crypto MINTOO में। सारी आफत है Stablecoin. जो Stablecoin है वही स्टेबल नहीं है तो आगे होगा क्या? क्योंकि crypto market में सबसे ज़्यादा तो यही माना जाता है कि जो Stablecoin है वही सबसे बेस्ट हैं और वही जो है सबसे ज़्यादा सुरक्षित हैं, लेकिन फिलहाल तो वही आईसीयू में भर्ती हैं। <laughs> यही कहेंगे भाई कि आजकल उन्हीं का ट्रीटमेंट चल रहा है और उनमें सबसे ज़्यादा तो हालत ख़राब है USDC, DAI, GUSD, BUSD। BUSD थोड़ा सा अभी स्टेबल है क्योंकि कहीं ना कहीं binance ने उसको अभी संभाल रखा है, लेकिन आफत इसके साथ भी है क्योंकि एसईसी इसके पीछे पड़ा हुआ है। यूएसडीडी और यूएसडीपी सबका प्राइस भी बता देता हूं। USDC अभी 0.91 सेंट पे चल रहा है, 93 DAI, और GUSD आपका 97, BUSD को मैंने छोड़ दिया क्योंकि अभी वो ठीक ठाक है, और यूएसडीडी आपका 95 और आपका यूएसडीपी 0.98। ये सब इनका रेट फिलहाल चल रहा है। कुल मिला के देखा जाए तो डीपैग सारे ही हैं। अगर 0.9998 या 97 तक रहता है तो बहुत बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, वहां तक तो वो कवर हो जाता है, और जो उससे नीचे चले जाते हैं तब थोड़ी प्रॉब्लम हो जाती है, लेकिन 90 तक भी आप कवर कर सकते हो अगर आपके पीछे ठीक ठाक हिसाब किताब आपने रिजर्व में रखा है तो। लेकिन अगर मैं आप यहां से आपसे ये कहूं कि सब कुछ ठीक हो जाएगा, डरने की बात नहीं है, तो शायद आपको लगेगा सर सुबह आपने कहा कि ये सब डूबने वाले हैं और शाम तक आते आते आप ये कह रहे हो कि ये सब ठीक हो जाएगा। देखो सब पीछे से खबरें निकलती हैं और इन घंटों के बीच में बहुत कुछ ऐसा हुआ भी है। अब मैं यूं ही नहीं कह रहा, आपको बाकायदा इसके सारे के सारे सबूत देता हूं क्यों हो रहा है। क्योंकि कितना चाहिए, 3.3 बिलियन ही तो चाहिए इस USDC को बचाने के लिए, 3.3 बिलियन चाहिए, बस इससे ज्यादा नहीं चाहिए ना, क्योंकि 42 बिलियन में से मोस्टली तो उसके पास है ही ना। कितना स्टक हुआ 3.3 बिलियन के आसपास, उतना इसके लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। और कहां कहां से अरेंजमेंट हो रहा है वो भी मैं आपको बताता हूं, किसने कितना डिपॉजिट किया है। तो इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि ये जो फंड था ना, कहीं ना कहीं दो चार दिन बाद आपको ये ठंडा होता नजर आएगा। इसीलिए मैंने कहा, दो दिन से कह रहा हूं, कल भी कहा था, दोपहर के वीडियो में भी कहा कि आराम से चद्दर तान के सो जाओ, रिलैक्स हो जाओ, दो दिन मौज मस्ती करो, जो करेंगे मंडे से करेंगे, क्योंकि तब ताजा ताजा था सब कुछ। अब क्या है, बहुत सी चीजें निकल के आई हैं, तो वो मैं आपको बताता हूं कि जो है क्या हुआ है। अब कौन कौन बचाने के लिए सामने आए, ये गोटिया नहीं है अभी तक। अब गोटिया से तो आप समझ ही गए होंगे मैं किसके बारे में बात कर रहा हूं, सीजे binance के। उसका अभी तक कोई भी ऐसा पॉजिटिव चीज निकल के नहीं आई है कि जो कहीं ना कहीं USDC को बचाने के लिए या DAI को बचाने के लिए, किसी को भी बचाने के लिए उसने कोई फंडिंग कहीं से रेज की है, लेकिन ऐसा कुछ भी अभी तक नहीं मिला है। लेकिन वो करेगा भी क्यों, क्योंकि उसकी कॉइन बेस के साथ तो 36 का आंकड़ा चल रहा है, तो वो नहीं करेगा ऐसा। लेकिन उसका नाम भी अभी तक नहीं आया। भाई वीडियो के बाद कहीं से आ जाए तो मैं कह नहीं सकता, या हो सकता है मुझसे कहीं छूट गया हो। अगर कहीं ऐसा कुछ है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए क्या USDC को बचाने के लिए सीजे binance ने कोई कहीं से मदद की है, नहीं की है तो शायद मैं राइट हूं। अगर की है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। अब मैं कहता हूं विटालिक बुटेरिन, इसने कितनी मदद की इनको बचाने के लिए। इसने क्या करा, 500 इथेरियम को जो है कन्वर्ट किया एक लाख पचास हजार आरएआई टोकन, ठीक है। अब आरएआई से जो है उसने फिर कन्वर्ट किया है लगभग 4 लाख USDC और लगभग सत्ताईस हजार एक सौ अस्सी DAI, यानी कि इतना इसने इसको सपोर्ट किया है, यानी इतना माल इसने भी इथेरियम को कन्वर्ट करके विटालिक ने एक तरह से सपोर्ट कर दिया। अब दूसरे नंबर पे आते हैं होबी ग्लोबल, किसका है, जस्टिन सन का। दोनों ने अलग अलग किया है, जस्टिन सन अलग कर रहा है और होबी ग्लोबल अलग कर रहा है। अब होबी ने कितना किया, 100 मिलियन USDC और 100 मिलियन 100 जो है DAI, ये इतना जो है USDC को उसने DAI में कन्वर्ट किया है। हो क्या रहा है, यही तो हो रहा है, इसका उसमें उसका इसमें, यानी कन्वर्ट करके किसी भी तरीके से जो ये डीपैग हो रहा है USDC उसको किसी तरीके से वन is to one के रेशियो में लेके आना, ठीक है। तो होबी ने ये मदद की। जस्टिन सन उसने जो है लगभग बयासी मिलियन आवे को कन्वर्ट किया है बयासी मिलियन DAI में। तो यहां दोनों ने लगभग DAI को अच्छी तरीके से सपोर्ट कर दिया, वहां 100 मिलियन और यहां बयासी मिलियन, एक तरह से एक सौ बयासी मिलियन DAI में आ गया। तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा सपोर्ट तो मिलेगा ना भाई, क्या चाहिए, फंड ही तो चाहिए, फंड ही तो निकला है, तो ये लोग मदद कर रहे हैं। अब अगला और बताता हूं, अब कॉइन बेस ने क्या क्या किया है और उसके साथ जो USDC के लिए किसने क्या किया। यहां पर डूबा कौन, circle, ठीक है, क्योंकि silicone valley जो बैंक है वह है तो एक्चुअली यही सब, तो वही डूबा है और उसी की वजह से सारी प्रॉब्लम्स हुई हैं। तो उन्होंने circle में जमा किया है USDC को, कितना किया है कॉइन बेस ने लगभग 1.97 बिलियन यूएसडी। जंप ट्रेड इसने जो है लगभग एक मिलियन USDC, और एक इंस्टीट्यूट है बहुत बड़ा, पहले इसने बेचा और उसके बाद फिर इसने जमा किया है। खेल देखो क्या चल रहा है, अभी मैं वो भी दिखाता हूं। 222 मिलियन USDC, फाल्कन एक्स ने जो है 138.5 मिलियन USDC, यानी इतना USDC डिपॉजिट कहां किया गया, circle में, जिससे कि जो ये प्रॉब्लम क्रिएट हुई है इसको हैंडल किया जा सके। तो अब इतना सारा कहीं ना कहीं से अरेंज करके और जहां जहां प्रॉब्लम है वहां डिपॉजिट किया जा रहा है। तो उसी का नतीजा आप देखिए, जो ये USDC 0.91 चल रहा है अभी, और ये लगभग 8788 तक पहुंच गया था। तो ये 91 पे कैसे आया, क्योंकि ये पीछे से इसको मदद मिल गई। और अगर ऐसे ही एक दिन और कहीं ना कहीं ऐसे मदद मिल जाए तो मुझे लगता है कि ये सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा। तो यहां तक जो मैंने देखा मुझे ऐसा लग रहा है कि सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा। एक करंट सब कुछ हुआ था, पैनिक हुआ, लोगों ने कन्वर्ट किया। कन्वर्ट कैसे कैसे किया, एक बहुत बड़ा इंस्टीट्यूट है उसने क्या किया, एक सौ अठारह सात मिलियन USDC को पहले कन्वर्ट किया यूएसडीटी और इथेरियम में, यानी इतना बड़ा अमाउंट इसने तुरंत पैनिक में आके कन्वर्ट कर दिया। भाई आपको आजकल इथेरियम में और थोड़ा सा यूएसडीटी में वॉल्यूम बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, उसकी वजह वही है कि उसको कन्वर्ट किया जा रहा है, USDC को कम से कम सेल कर रहे हैं लोग इस वजह से। तो ये इतना बड़ा इंस्टीट्यूट था जिसने ये भी खुद डर के मारे इसने कन्वर्ट कर लिया। दोपहर में मैंने भी आ गया था भाई आप भी जो है सेफ साइड हो जाइए, थोड़ा बहुत आप कन्वर्ट कर लीजिए, भाई डर सबको लगता है, चाहे किसी का छोटा अमाउंट है या किसी का बड़ा अमाउंट है। तो ये इसने भी कन्वर्ट किया। अब इसके पास केवल 45 मिलियन USDC और बाकी है, इसके पास अब नहीं है। लेकिन इसी ने फिर जो है यहां पर आप ये देख रहे हैं 138 मिलियन USDC circle में डिपॉजिट भी कराया है। तो ये कुछ बस चक्कर चल रहे हैं। मेरा कुल मिला के जो मकसद था आपको बताना ये कि पैनिक की जरूरत नहीं है, लोग पीछे से लगे हुए हैं किसी भी तरीके से स्टेबल कॉइन्स को बचाने के लिए, क्योंकि स्टेबल कॉइन्स ही ऐसे हैं जो कहीं ना कहीं अभी तक रेप्यूटेड थे, जिनकी वजह से cryptocurrency में थोड़ा बहुत भरोसा था। अगर यही डीपैग हो जाएंगे तो कहीं ना कहीं फिर बहुत से कॉइन्स में और ज़्यादा अफरा तफरी हो जाएगी। तो इसीलिए मैंने आपके सामने ये प्रूफ रखा कि ज़्यादा पैनिक में आने की जरूरत नहीं है, कहीं ना कहीं चल रहा है पीछे सब कुछ, धीरे धीरे ही होगा, बिगड़ता बहुत जल्दी है लेकिन बनाने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है, तो वो चीज़ हो रही है। तो आप यहाँ पर थोड़ा सा बस अपने आप को सतर्क रखिए। फिर भी आपसे ये चीज़ कहना चाहूँगा, देखिए cryptocurrency है, कुछ भी और कभी भी, और वो भी बगैर सोचे समझे कभी भी हो जाता है। तो आप वो ये सेफ साइड आप भी खेल सकते हैं। जब बड़े बड़े लोग सेफ साइड खेलते हैं तो भाई आपको तो खेलना ही पड़ेगा। तो भाई थोड़ा बहुत आप अपना जो है देखिए, अगर थोड़ी बहुत ही अगर होल्डिंग है तो ज़्यादा प्रॉब्लम में आने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर ज़्यादा है तो मैं आपको एक सलाह फिर भी देना चाहूँगा कि आप जो है उसको थोड़ा बहुत यूएसडीटी में कन्वर्ट कर लीजिए। जो अभी डीपैग नहीं है वो अपनी जगह पे बिल्कुल ठीक है। बीयूएसडी भी अभी ठीक ही है, डीपैग नहीं है ज़्यादा, वो नाइन नाइन की सीरीज में है तो उसको हम ज़्यादा डीपैग नहीं कहते, वो तो नॉर्मली बात है, इतना तो हो जाता है। तो ये है कुछ मार्केट का वो हाल जो अभी चल रहा है। बाकी जिसकी भी जिसमें भी होल्डिंग है संभाल के रखिए, पैनिक में सेल करने की जरूरत नहीं है। केवल तभी बहुत बड़ी मुश्किल आ सकती है जब अमेरिका कुछ बैन करे, और बैन अभी ऐसा कुछ हो नहीं रहा है। ये तो वो है जो रेगुलेशंस आने हैं ना, इस वजह से ये सारी चीजें धीरे धीरे निकल रही हैं। मे भी हो सकता है आगे कुछ और भी फंड आए और आएंगे, क्योंकि बैंक डूब रहे हैं, सारी समस्या खड़ी हो रही है बैंकों से। क्या अभी तक तो cryptocurrency ही डूब रहा था, लेकिन अब तो सरकारी बैंक डूब रहे हैं। जब टॉप टेन के बैंक अमेरिका के डूबने में लगे हुए हैं तो क्या होगा, कहीं ना कहीं फंड रेजिंग में दिक्कत आएगी, और फिर दिक्कत आएगी तो हर जगह स्टॉक मार्केट हुआ चाहे cryptocurrency हुआ, हर जगह ये प्रॉब्लम्स रहेंगी। तो थोड़ा सा कुछ नहीं, जब इतना झेला है तो थोड़ा सा और सही। तो यहां पर देखिए आप रही मार्केट की बात, तो मार्केट तो आपका देखिए बीस हजार और दो सौ डॉलर पे करंट में अभी बीटीसी चल रहा है जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं। लेकिन यहां आप मार्केट को ये सोच के नहीं चलें कि यहां सब कुछ ठीक हो गया है, ये मे भी है। देखो रातों रात में कुछ भी हो सकता है। अभी ठीक है, बहुत पॉजिटिव न्यूज़ पीछे से निकल रही है और जो पॉजिटिव है वो मैंने आपको बता भी दिया कि पॉजिटिव क्या है। इसी की वजह से मार्केट में हल्की सी आपको ये पॉजिटिविटी नजर भी आ रही है। अगर कोई अमेरिका से और बड़ी फड वाली न्यूज ना निकले, कोई क्रैश वाली न्यूज ना निकले, कोई बैंक डूब रहा है ऐसी न्यूज ना निकले, तो देखिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, फिर बहुत जल्दी बहुत कुछ ठीक हो जाएगा। अब समस्या वही है कि क्या होगा किसी को नहीं पता, ना मुझे पता है ना और किसी को पता है। ये तो जब कोई न्यूज आएगी तभी पता चलेगा कि ऐसा हुआ। अभी सोएंगे रात को वो पता चला दिन में सुबह उठते ही कुछ और निकल के आ रहा है। तो ये cryptocurrency का नेचर है, जो जिसके पास जो भी होल्डिंग है संभाल के रखिए, बेचने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। तो चलो फिर मिलते हैं किसी नए अपडेट के साथ मॉर्निंग में। नमस्कार।